नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
लॉकडाउन को अंतिम विकल्प रखे पीएम मोदी। पीएम मोदी ने देश के नाम संबोधन में उन्नीस मिनट बात करते हुए उन्होंने देश को आगाह किया कि कोरोना अनुशासन का पालन कीजिए ताकि लॉकडाउन की स्थिति न आए। उन्होंने बताया कि हमें आजीविका को भी बचाना है और जिंदगियों को भी बचाना है। उन्होंने राज्य सरकारों से भी अपील की कि लॉकडाउन को अंतिम विकल्प के तौर पर देखें। अपने संबोधन में पीएम मोदी ने माना कि कोरोना की दूसरी वेव तूफान बनकर आ गई है। उन्होंने सभी डॉक्टरों, मेडिकल स्टाफ, पैरामेडिकल स्टाफ, सफाई कर्मी, एम्बुलेंस ड्राइवर, पुलिस सभी की सराहना की। झारखंड में 22 से 29 अप्रैल तक लॉकडाउन। झारखंड में 22 अप्रैल से 29 अप्रैल तक एक सप्ताह का लॉकडाउन लागू कर दिया गया है। बता दें 22 अप्रैल सुबह छः बजे से लॉकडाउन शुरू हो जाएगा। वहीं 29 अप्रैल सुबह छः बजे तक लॉकडाउन रहेगा। झारखंड में कई रियायतों के साथ लॉकडाउन लगाया गया है। सीएम hemant soren ने वीडियो जारी कर लॉकडाउन लगाने का औपचारिक ऐलान किया है। बता दें राज्य में बढ़ते कोरोना संक्रमण की चैन को तोड़ने नितांत आवश्यक है, इसलिए राज्य में स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह हेतु निर्णय लिया गया है। झारखंड में इन चीज़ों पर रोक। राज्य में ग्रामीण विकास की सभी योजनाएं चलती रहेंगी। प्रदेश में सभी प्रकार के निर्माण कार्य चलते रहेंगे। राज्य में किराना दुकान खुली रहेंगी। आवश्यक सेवाएं भी बहाल रहेंगी। होटल में बैठकर खाने की अनुमति नहीं होगी, लेकिन होटल से घरों तक होम डिलीवरी होगी। पूरे राज्य में धारा एक सौ चौवालीस लागू किया गया है। एक साथ पाँच से अधिक आदमी दिखे तो कार्रवाई होगी। राज्य में पशु चारा की ढुलाई और आवागमन पर रोक नहीं रहेगा। आम आदमी को पुलिस रोकेगी तो सड़क पर निकलने का वाजिब कारण बताना होगा। दवा खरीदारी करने निकलने पर डॉक्टर का पर्चा दिखाना होगा। सब्जी बाजार और गल्ले की दुकानों पर किसी सूरत में अधिक भीड़ नहीं लगाना होगा। राज्य में फल फूल और सब्जियां बिकती रहेंगी। बता दें औद्योगिक क्षेत्रों में कामकाज सामान्य रूप से चलता रहेगा। गिफ्ट और कपड़ा की दुकानें, सिनेमा हॉल आदि बंद रहेंगे। झारखंड में एक दर्जन आईएएस अफसर संक्रमित। कोरोना संक्रमण के दूसरे दौर में अब तक एक दर्जन से अधिक आईएएस अधिकारी संक्रमित हो गए हैं, लेकिन राज्य में कामकाज पर किसी भी तरह का असर नहीं पड़ा है। कामकाज पर असर नहीं पड़ने का कारण यह भी है कि अधिसंख्य अधिकारी बीमारी पड़ने पर भी होम आइसोलेशन में होने के बावजूद मौखिक आदेशों से कामकाज संचालित कर रहे हैं। बता दें इन अधिकारियों में से कुछ प्रारंभिक इलाज के बाद स्वस्थ भी हो चुके हैं। भाजपा ने जारी किया हेल्पलाइन नंबर। कोरोना संक्रमण की बेकाबू होती दूसरी लहर को देखते हुए भाजपा ने सेवा ही संगठन अभियान का दूसरा चरण शुरू किया है। बता दें इसके तहत पार्टी ने प्रदेश स्तर पर एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। इन नंबर पर कॉल कर मदद मांगने वाले जरूरतमंदों को निःशुल्क चिकित्सीय परामर्श के साथ जरूरत की दवाएं भी उनके घर तक पहुंच जाएगी। बता दें सातों दिन चौबीस घंटा काम करने वाले हेल्पलाइन नंबर इक्यासी जीरो उनतीस पच्चीस आठ सौ सात है।
बस अड्डे, रेलवे स्टेशन और भीड़ वाली जगहों पर अतिरिक्त पुलिस फोर्स। कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण के बीच राज्य सरकार ने सख्ती का ऐलान भी कर दिया है। बता दें, 22 अप्रैल से लॉकडाउन की घोषणा के बीच अब पूरे जवाबदेही पुलिस प्रशासन पर आ गई है कि सरकार के दिशा निर्देश का पालन कैसे कराएं। लॉकडाउन के बीच सख्ती को लेकर सभी जिलों में अतिरिक्त बल तैनात हैं। बता दें, बस अड्डे, रेलवे स्टेशन और भीड़ भाड़ वाली जगहों पर अतिरिक्त पुलिस बल तैनात किया जा रहा है। बाबा बैद्यनाथ मंदिर में श्रद्धालुओं के प्रवेश पर रोक। देवघर जिले में कोरोना वायरस के प्रसार को रोकने के उद्देश्य से धार्मिक स्थलों में श्रद्धालुओं की उपस्थिति को प्रतिबंधित करने का निर्देश उपायुक्त ने दिया है। जारी निर्देश में देवघर जिले के स्थित सभी धार्मिक स्थल, बाबा बैद्यनाथ मंदिर 22 अप्रैल से 29 अप्रैल तक आम श्रद्धालुओं के लिए बंद रखने का आदेश दिया गया है। बाबा मंदिर में पारंपरिक पूजा प्रातःकालीन एवं संध्याकालीन श्रृंगार पूजा मंदिर प्रभारी समिति संख्या में तीर्थ पुरोहितों को कोविड प्रोटोकॉल का अनुपालन करते हुए 50% क्षमता के साथ अनुमति देंगे। 22 से 29 अप्रैल के लॉकडाउन का रामेश्वर उरांव ने किया स्वागत। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री रामेश्वर उरांव ने जीवन की सुरक्षा के साथ जीविका को बचाने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की ओर से 22 से 29 अप्रैल तक स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह के अनुपालन कराए जाने के निर्णय का स्वागत किया है। प्रदेश कांग्रेस भवन में मंगलवार को आयोजित प्रेस वार्ता में रामेश्वर ने कहा कि राज्य सरकार का यह फैसला स्वागत योग्य है और सभी को इसका पालन करना चाहिए। झारखंड में अढ़ाई से तीन फीसद टीके का वेस्टेज। केंद्र सरकार ने विभिन्न राज्यों को कोरोना वायरस के संक्रमण से बचाव के लिए लग रहे टीके के वेस्टेज को कम करने के निर्देश दिए हैं। जहां तक झारखंड की बात है तो यहां कोरोना टीका का वेस्टेज अढ़ाई से तीन फीसद है, यह कई राज्यों से कम है। बता दें, शुरू में कोवैक्सीन के वायल में 20 डोज होने पर यहाँ भी वेस्टेज कुछ अधिक था, लेकिन इसमें 10 डोज किए जाने के बाद इसमें कमी आई है। झारखंड में 5080 नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो बोकारो से एक सौ अठहत्तर, चतरा छियालीस, देवघर एक सौ सोलह, धनबाद एक सौ पचहत्तर, दुमका तिरपन, पूर्वी सिंहभूम छः सौ बानवे, गढ़वा पचहत्तर, गिरिडीह तीस, गोड्डा उनासी, गुमला एक सौ उनचास, हजारीबाग एक सौ सतहत्तर, जामताड़ा एक सौ तैंतीस, खूंटी दो सौ तीन, कोडरमा दो सौ उनासी, लातेहार बानवे, लोहरदगा अस्सी, पाकुड़ चार, पलामू तिहत्तर, रामगढ़ एक सौ उनहत्तर, रांची सत्रह सौ तीन, साहिबगंज एक सौ बीस, सरायकेला उनचालीस, सिमडेगा एक सौ तैंतालीस, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ इकसठ मरीज मिले हैं। झारखंड में 45 कोरोना मरीज की मौत हुई है, जिसमें रांची से 15, पूर्वी सिंहभूम से 10, धनबाद से 6, कोडरमा चार, दुमका, लातेहार, गढ़वा से दो दो, गोड्डा, देवघर, पलामू तथा पश्चिमी सिंहभूम से एक एक मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल मौत की संख्या पंद्रह सौ सैंतालीस है। वहीं झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतीस हजार एक सौ अठहत्तर है। भारत में दो लाख चौरानवे हज़ार एक सौ पंद्रह नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख बयासी हज़ार पाँच सौ सत्तर है। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या इक्कीस लाख पचास हज़ार एक सौ उन्नीस है। भारत में एक लाख छियासठ हज़ार पाँच सौ बीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। वहीं झारखंड में भी तेईस सौ चौंतीस।
22 अप्रैल को पूरे राज्य में विशेष जांच अभियान। राज्य में कोरोना के अधिक से अधिक संक्रमित मरीजों की पहचान के लिए 22 अप्रैल को विशेष जांच अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान में संभावित मरीजों की रैपिड एंटीजन टेस्ट से कोरोना की जांच की जाएगी। इसमें बड़े पैमाने पर दूसरे राज्यों से लौटे प्रवासी मजदूर, स्वास्थ्य कर्मियों, पुलिसकर्मियों, दुकानदारों, हॉट बाजारों में काम करने वाले लोग, बीमारों, बुजुर्गों आदि की कोरोना जांच की जाएगी। बता दें, राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के निदेशक रविशंकर शुक्ला ने इस संबंध में सभी उपायुक्तों को आदेश जारी कर दिया है। झारखंड में लॉकडाउन से कांग्रेस कंफ्यूजन में। बेकाबू हो रहे कोरोना वायरस संक्रमण पर नियंत्रण के लिए झारखंड में 22 से 29 अप्रैल तक संपूर्ण लॉकडाउन लागू किया गया है। यह गुरुवार शाम साढ़े छह बजे से प्रभावी होगा। बता दें, सीएम hemant सोरेन ने मंगलवार को इस बड़े फैसले का ऐलान किया। इधर लॉकडाउन पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सरकार में शामिल कांग्रेस नेताओं के अलग अलग बयान सामने आ रहे हैं। एक लॉकडाउन लागू होने पर संतोष जता रहे हैं तो वहीं प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव कोरोना वायरस से बचने के लिए अब भी बीच का रास्ता ढूंढ रहे हैं। झारखंड कांग्रेस लॉकडाउन के मसले पर पूरी तरह कंफ्यूजन में दिख रही है। रांची में जेल कैदियों के लिए अलग क्वारंटीन सेंटर। रांची के केंद्रीय कारा होटवार को सुरक्षित रखने के लिए जेल भेजे गए कैदियों को अलग क्वारंटीन सेंटर में रखे जाने की तैयारी की गई है। इसके लिए खेल गांव में एक कैंप जेल बनाया गया है, जहां जेल भेजे गए नए कैदियों को क्वारंटीन सेंटर में रखा जाएगा। बता दें, क्वारंटीन में वैसे कैदी को रखा जाएगा जिन्होंने थानों द्वारा न्यायालय में प्रस्तुत करने के बाद जेल भेजने का आदेश दिया गया हो। क्वारंटीन सेंटर में वैसे ही सुरक्षा मुहैया कराया गया है। कोरोना पीड़ितों की मदद के लिए बना वार रूम, ले सकते हैं परामर्श। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर में इलाज को लेकर परेशान लोगों की मदद के लिए झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार ने बड़ी पहल की है। लोगों को इलाज के लिए भटकना नहीं पड़े और उन्हें जरूरी चिकित्सकीय परामर्श और आवश्यक दवा उपलब्ध हो, इसके लिए झालसा मॉनिटरिंग करेगा और जिला प्रशासन के साथ मिलकर लोगों की मुश्किलें आसान करेगा। बता दें, इसके लिए सभी जिलों के विधिक सेवा प्राधिकार में एक वार रूम बनाया गया है। दुमका डीसी ने जांच पर दिया जोर। दुमका डीसी राजेश्वरी बी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रेस के प्रतिनिधियों से बात की। इस दौरान उन्होंने कहा कि मिशन मोड में कोविड नाइन्टीन जांच संपूर्ण जिले में चलाया जा रहा है। जिला प्रशासन द्वारा प्रतिदिन बड़ी संख्या में सैंपल कलेक्ट करने का कार्य किया जा रहा है। साथ ही जिला प्रशासन का यह प्रयास है कि अधिक से अधिक लोगों का सैंपल कलेक्ट किया जाए ताकि संक्रमण को रोका जा सके। पारा शिक्षक हत्याकांड में आठ गिरफ्तार। सिमडेगा पुलिस ने कुरडेग थाना क्षेत्र के पारा शिक्षक जेवियर लकड़ा हत्याकांड का खुलासा करते हुए गोली चलाने वाले शूटर सहित आठ लोगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार आठों अपराधी में कुणाल कुजूर, दिलवर, हेमंत, सुधीर, रोहित किस्पोट्टा, दुबराज और संदीप केरकेट्टा शामिल हैं। पुलिस को इनके पास से एक देसी कट्टा और तीन पिस्टल, नौ जिंदा कारतूस, मोटरसाइकिल, मोबाइल आदि बरामद हुए हैं।
कांग्रेस ने पार्टी स्तर पर व्यापक सहायता शुरू करने का लिया निर्णय। प्रदेश कांग्रेस ने कोरोना संक्रमित मरीजों और उनके परिजनों को संकट की इस घड़ी में मेडिकल सहायता उपलब्ध कराने के लिए पार्टी स्तर पर व्यापक सहायता शुरू करने का निर्णय लिया है। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष और राज्य के वित्त तथा खाद्य आपूर्ति रामेश्वर उरांव की अध्यक्षता में मंगलवार को पार्टी के वरिष्ठ नेताओं और पदाधिकारियों की हुई बैठक में इसे लेकर कई महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए। बैठक में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता, केशव महतो कमलेश, प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता आलोक कुमार दुबे, लाल किशोर सहदेव आदि उपस्थित थे। संक्रमण काल में कैसे खर्च हो विधायक फंड, स्पष्ट गाइडलाइन जारी करे सरकार। विधायक आजसू पार्टी के केंद्रीय महासचिव और विधायक लंबोदर महतो ने राज्य सरकार से पूर्व में ग्रामीण विकास विभाग द्वारा बनाई गई नियमावली में संशोधन कर नया संशोधित संकल्प जारी करने की मांग की है। उन्होंने मंगलवार को कहा कि ऐसे होने पर ही मौजूदा समय में अनियंत्रित हो रही कोरोना में सभी विधायक अपनी निधि का उपयोग ऑक्सीजन, रेमडेसिविर इंजेक्शन, अन्य संबंधित दवा के साथ साथ सैनिटाइजर व मास्क की खरीदारी कर सकेंगे। देवघर डीसी ने आवश्यक दुकानों को भीड़ भाड़ वाले जगहों से किया स्थानांतरित। झारखंड में लॉकडाउन के घोषणा होते ही जिला प्रशासन एहतियातन कदम उठाना शुरू कर दिया है। बता दें, सोमवार को डीसी मंजूनाथ मंत्री ने भीड़ भाड़ वाले जगह चिन्हित करते हुए स्थानांतरित करने की प्रक्रिया शुरू कर दी। इसके तहत सब्जी मंडी को स्थानांतरित कर बीएड कॉलेज मैदान, जबकि ठेले फल इत्यादि के दुकान अब आर मित्रा इंटर स्तरीय स्कूल के मैदान में लगाए जा सकेंगे। Deepak Ghosh artist of the year award से सम्मानित। खूंटी के पत्रकार और मूर्तिकार दीपक कुमार घोष को मूर्ति कला के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए प्राचीन कला केंद्र चंडीगढ़ और सूर नंदन भारती कोलकाता द्वारा artist of the year award से सम्मानित किया गया है। बता दें, विश्व कला दिवस के मौके पर देवघर में पिछले दिनों Om Satyam institute of film drama and fine arts द्वारा आयोजित समारोह में दीपक घोष को प्रशस्ति पत्र देकर सम्मानित किया गया है। पलामू में होम आइसोलेशन में रह रहे लोगों के लिए स्थापित हुआ कंट्रोल रूम नंबर। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने मंगलवार को होम आइसोलेशन में रह रहे लोगों के लिए कंट्रोल रूम की स्थापना की है। बता दें, होम आइसोलेशन में रह रहे लोगों के लिए स्थापित किए गए कंट्रोल रूम के नोडल पदाधिकारी के रूप में निदेशक डीआरडीए सीमता टोपो की प्रतिनियुक्ति की गई है। सीमता टोपो ने बताया कि वैसे लोग जो कोविड नाइन्टीन से संक्रमित हैं और होम आइसोलेशन में रह रहे हैं, उन्हें किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना हो, इसके लिए इस कंट्रोल रूम का गठन किया गया है। पलामू प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन की बैठक। प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष अविनाश देव ने मंगलवार को पदाधिकारियों के साथ एक बैठक की। वर्तमान में बढ़ते कोरोना संक्रमण को देखते हुए प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने जनहित में मास्क एवं हैंड सैनिटाइजर जैसे आवश्यक वस्तुओं का वितरण जगह जगह पर करने का निर्णय किया है। बता दें, एसोसिएशन के अध्यक्ष अविनाश देव ने कहा कि एसोसिएशन विभिन्न सदस्य विद्यालयों के निदेशकों एवं प्राचार्यों को भी फेस मास्क वगैरह व आवश्यक वस्तु मुहैया कराकर अपने अपने क्षेत्र में लोगों को जागरूक करने के लिए आह्वान करेगी।
सांसद ने सेना अस्पताल में संक्रमितों के इलाज के लिए किया निवेदन। रांची सांसद संजय सेठ ने मंगलवार को ट्वीट कर कहा है कि कोरोना संक्रमण को लेकर रांची की स्थिति भयावह हो चुकी है, अस्पतालों में अब जगह नहीं बची है। उन्होंने केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह से निवेदन किया है कि रांची में स्थित सेना के अस्पताल में कोरोना संक्रमित के इलाज के लिए आवश्यक निर्देश दिए जाएं ताकि नागरिकों का समुचित इलाज हो सके। बंधु तिर्की ने विधायक निधि से 23 लाख की अनुशंसा की। झारखंड के पूर्व मंत्री और मांडर विधायक बंधु तिर्की ने कोरोना के बढ़ते संक्रमण एवं क्षेत्र की जनता की परेशानियों को देखते हुए उन्होंने अपने विधायक निधि से तेरह लाख पंद्रह हजार रुपये की अनुशंसा की है। इसे लेकर उन्होंने मंगलवार को रांची के उप विकास आयुक्त को पत्र लिखा है। पत्र में उन्होंने लिखा है कि जनता की परेशानियों को देखते हुए उन्होंने अपने विधायक निधि से 120 ऑक्सीजन सिलेंडर के क्रय के लिए तेरह लाख पंद्रह हजार रुपये एवं रेमडेसिविर इंजेक्शन के लिए 10 लाख रुपए की अनुशंसा की है। रांची में मास्क चेकिंग अभियान में ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये का वसूला गया जुर्माना। राजधानी रांची में लगातार कोरोना संक्रमण के बढ़ते मामलों को लेकर मंगलवार को ट्रैफिक पुलिस ने मास्क चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान ट्रैफिक पुलिस रांची की ओर से तेईस वाहनों से कुल ग्यारह हजार पाँच सौ रुपये का जुर्माना वसूला गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल के बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें लॉकडाउन पर अपनी प्रतिक्रिया अवश्य दें। Thank you.